तो पिछले एपिसोड में आपने देखा था कि अवनी शर्मिला के बॉयफ्रेंड से बातचीत करती है, जिसके बाद आकाश उसकी बात समझ जाता है। वहीं इसी बीच निखिल की लाश मिलने की खबर भी मिलती है और उसके साथ ही आपने एपिसोड के अंत में देखा था कि बिंदु भी गायब हो चुकी है और घर से सारे जेवर भी गायब हैं। अब आगे तो इंस्पेक्टर आमिर हेमा के ससुराल में आते हैं और पूछताछ करने के बाद वहां से निकल जाते हैं। हेमा, ओ हेमा। हाँ मम्मी जी, क्या हुआ मुझे बताइए। मुझे भी कोई बात नहीं करनी है तुझसे, हेमा को बुला बस। वो माँ, जेठानी जी थोड़ा अपने ऑफिस का काम कर रही हैं तो अभी नहीं आ पाएंगी। वाह भाई वाह, यहाँ घर में क्या क्या हो रहा है, हैं? उसको ऑफिस के काम की पड़ी है।
अरे वैजयंती दीदी छोड़ो ना, क्यों दिमाग गर्म करती हो?
अरे देख रहा है तू इन बहुओं की हरकतें, अपनी सास के लिए एक मिनट भी टाइम नहीं है। लेकिन मम्मी जी, वो जब से अपने ऑफिस से आई हैं तब से घर का काम ही कर रही हैं। आप मुझे बताइए, मैं कर देती हूँ जो भी काम है। वाह वाह, बेशर्मी की भी हद होती है। एक महारानी तो बाहर नौकरी करके हमारा नाक कटवा रही है और ये ये है जिसकी जुबान कैंची की तरह चलती है।
अरे जब छोटी बहू कह रही है कि वो कर देगी तो तुम उसे इतना क्यों सुना रही हो? तुम्हें तो काम होने से मतलब है, कोई भी करे।
चुप करो, आपने ही तो सर पर चढ़ा रखा है। तभी उनकी आवाजें सुन के हेमा वहां आ जाती है। क्या हुआ माँ जी? बड़ी जल्दी आ गई तू, बेशरम बेहया। मम्मी जी बस बहुत हो गया। तू चुप कर, मैंने कहा ना मुझे तेरे से कोई बात नहीं करनी है। जैसे माँ बाप वैसी बेटी, तूने ही सिखाया ऐसे सब कुछ। अपने माँ बाप का नाम आते ही अवनी से रहा नहीं जाता और वह अपनी सासू माँ को करारा जवाब देती है। मैंने तो पहले सिर्फ सुना ही था कि एक औरत दूसरी औरत की दुश्मन होती है, लेकिन आज मैंने देख भी लिया। छोड़िए ना देवरानी जी। नहीं जेठानी जी, और एक बात बता दूं सासू माँ, दूसरों को भला बुरा कहने से पहले खुद के गिरबान में झांक लेना चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि आप पर ही थूथू हो जाए एक दिन। देखा देखा आपकी बहू मुझे कैसे ताने मार रही है। अगर हम आपके साथ ऐसा सलूक कर रहे हैं तो इसमें आपकी ही गलती है मम्मी जी। और अवनी गुस्से में हेमा का हाथ पकड़ती है और उसे लेकर वहां से दूसरे कमरे में चली जाती है। मेरी तो कोई इज्जत ही नहीं है इस घर में। हाँ माँ, देख लो आप। अगले दिन सुबह हेमा को ऑफिस जाने का टाइम होने वाला था, तभी वैजयंती कुछ कपड़े लेकर आती है। सुन हेमा, ये सारे कपड़े थोड़े से साइड से फटे हुए हैं, सिल दे इसे। हम्म, जी माँ जी, आकर सील दूंगी। अभी ही चाहिए मुझे, कुछ मेरे भी कपड़े हैं। ठीक है। और वह कपड़े सिलने लग जाती है, लेकिन बहुत सारे कपड़े होने के कारण उसे लेट हो जाता है। अगर लेट गई तो वहां पर मुझे सुनना पड़ेगा। ऐसा करती हूँ, आज जाती ही नहीं हूँ। यही तो मैं चाहती हूँ। <laughs> कुछ देर बाद अवनी देखती है कि दस बजे भी हेमा घर पर ही थी। अरे क्या हुआ जेठानी जी, आज आप गई नहीं ऑफिस? हाँ वो आज छुट्टी है। अच्छा। तभी वहां बिंदु के माता पिता अपनी छोटी बेटी गुनगुन को लेकर आते हैं और वैजयंती से गुजारिश करते हैं कि वे उसे काम पर रख लें। गुनगुन की उम्र सिर्फ सोलह साल ही है। नहीं, हम इसे काम पर नहीं रख सकते।
माँ, बिंदु अभी गायब है तो आप ही सोचिए कि इनके घर का गुजारा कैसे चलेगा। और वैसे भी अब ये साबित नहीं हुआ है कि बिंदु ही दोषी है।
हाँ वैजयंती, अजय ठीक कह रहा है, रख लो इसे।
और सभी के समझाने पर वैजयंती मान जाती है। अगले दिन फिर से हेमा के ऑफिस जाने का टाइम ही वैजयंती उसे बहुत सारा काम दे देती है और ये सिलसिला दो दिन तक चलता रहता है। इसी बीच हेमा को ऑफिस से कॉल आता है। हेमा जी, आपको काम से फायर कर दिया गया है, कल से आप काम पर मत आइए। No ma'am please. Call cut हो जाती है और हेमा रोने लगती है। अवनी उसे देख लेती है। क्या हुआ? मुझे जॉब से निकाल दिया। लेकिन क्यों? असल में मेरी छुट्टी नहीं थी, पर माँ जी काम कह देती थी और मैं लेट हो जाती थी, इसलिए जा ही नहीं पाई। मत रोइए देवरानी जी, अब मैं क्या ही कहूँ सासू माँ के बारे में। और तभी कुछ दिन बाद अवनी के एग्जाम का रिजल्ट आता है तो वो खुशी से जोर जोर से उछलने लगती है। वाह, ये मैं सिलेक्ट हो गई अजय, मेरी जॉब लग गई है, मैं टीचर बन गई हूँ।
क्या सच में?
अजय भी बात सुनकर फूला नहीं समाता।
तुमने कर दिखाया अवनी, वाह, I am so happy for you.
Me too.